इलेक्शंस 2024 का लास्ट फ़ेज़ आज खत्म हो गया। चार तारीख को नतीजे भी आ जाएँगे। इसी बीच प्राइम मिनिस्टर narendra modi तो खुद meditetion में है। 45 घंटों का meditetion रहेगा और इस दौरान narendra modi कुछ भी नहीं बोलेंगे। लेकिन अब modi जी की ही पार्टी से एक्टर पॉलिटिशियन Ravi Kishan ने एक ऐसी बात कह दी है जिसे कह सकते हैं कि modi के पूरे काम पर उन्होंने पानी फेर दिया है। एक्चुअली Ravi Kishan जो गोरखपुर से आज वोट देने पहुँचे थे, उन्होंने मीडिया से बात करते हुए कहा कि modi जी तपस्या में है। modi जी ने साधना में बैठकर सूर्य देवता को शांत कर दिया है, ठंडी हवाएँ चल रही है, गर्मी कम हो गई है। बस इस बात से ही अब लोग Ravi Kishan को ट्रोल कर रहे हैं और कह रहे हैं कि बीजेपी पार्टी इस तरह के लोगों की वजह से बदनाम है, ऐसे ऐसे लोगों को टिकट देते हैं जिन्हें लॉजिक और साइंस की तो जरा भी समझ है ही नहीं। सोशल मीडिया पर अब एक्टर पॉलिटिशियन Ravi Kishan की ये video वायरल हो रही है तेजी से और लोग Ravi Kishan को ट्रोल कर रहे हैं। एक यूजर ने कहा कि ये और मनोज तिवारी दोनों हमारे संसद की जो आईक्यू लेवल है उसे पाताल लोक में लेकर जाएँगे। किसी ने कहा इन्हें पार्लियामेंट में नहीं बल्कि मेंटल हॉस्पिटल में होना चाहिए। वहीं किसी ने कहा कि इस तरह के लोगों की वजह से ही बीजेपी बदनाम है। सोशल मीडिया पर Ravi Kishan को इसी तरह से ट्रोल किया जा रहा है। आपको बता दें कि इलेक्शन से पहले भी Ravi Kishan के नाम को लेकर एक बड़ी कंट्रोवर्सी हुई थी। एक लड़की ने दावा किया था कि Ravi Kishan उनके पिता है और उन्हें अपना नहीं रहे हैं, अपना सरनेम नहीं दे रहे हैं।